दोस्तो बारिस की मौसम है और गर्मा गर्म समोसे अगर खाने को मिल जाए तो मजा ही आ जाए इतना टेस्टी समोसा सच बता रहे हूं घर पे ही मैंने बनाया है तो आप भी बना सकते हूं ऐसे समोसे घर पे ही कुछ ही बेजिक इंग्विटेंड का यूज करके आप यह समोसे और साथ में यह लाग चत्नी जो देखकर ही खाने को मन कर जाए ऐसी चत्नी हम गर्पे ही बना सकते हूं तो चलिए आज मिलका देखते ही वही टैसी पीक कि उन्हें यह समोसे कैसे बनाए और इसे मैंने सव किया है ऐसे दही समोसा तो चलिए पहले उसके लिए हम बनाते है यहां पर पॉक्तिन गुड दो कि अंदर की चाहिए को क्याना डाल दिया और फ्लेम को मैंने हाइछ पर यहां पर कलता है यहां पर भी में नहीं पर बेली आप लिए जिर माने डाला है इसके बाद यहां पर दाले जीरा श्रीक येजिट डालना और उसके बाद यहां पे हम डालेंगे जिंजर पावडर एक टीस्कून कस्मीरी लाल मिर्च में डाल ढूँए दो टीस्कून को मैंने डाला है आप चाहें तो कि तिखा वाला भी डाल सकते हो लेकिन कस्मीरी मिर्च डालो गे तो उसका टेस्ट और कलर भी अच्छा हैगा यहां पर यहीं करतीघ हुँ उसके साथ मैंने यहां पे थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा से छादा नमक थोनों ही टेस्ट के अवरें मैंने यहां भी डाल दिया है तो आप यहां पे कालीमिरी का पसक यहां हुश कर सकते हो तो जब यह गोल अच्छे सी उबल जाए तब हम इसके अंदर यह एड करेंगे गूर अच्छे से मिल तो जाए उसके बाद ही हमें यह एड करना है पहले आड नहीं करना है और यह कॉंस्टार्ट डालने से क्या है कि हमारी जो यह चत्नी है ना इसके अंदर स्वासा गाड़ापन आ जाए रहा और चत्नी हमारी मार्केट के जैसे ही बनकर तयार होगी बहुत ही टेस्टी चत्नी बनती है जब भी आप बनाना चाहो तो इंस्टंटी फटाफट यह और यह थी में धूर्केट साथ मेहने डाला था अम का पाउड्र जो में बोलना घुन गया सबस्टूर्ट तो यहां पर आम का पाउडर यहां पर जलुदत के साथ स्थरा यह Ten गाउट-पाउडरले ंने पांक से शे चमास डाला लिए तो आप अपने जब् Corey saan तो नहीं को आपर आपके आपके डाल सकते हैं कि अच्छा है कि अच्छा है नहीं सेav साइट के लिए टैयार को रहेंगे तो यहां पर हम यहां पर यहां पर यहां पर आता है राइ, जीरा, अजवाई, और यहां पर मैंने ले लिया है कलोंजी तो यह सारी चीज़ें मैंने और साथ में फूड़ा सा सवुख यह भी डाल दिया, और यह डूज ओऊडर, गरम मसाला लाल मेज़, नमग, यह सारी चीज़ें हमें बेजिक मसाले में डाल देना है और इसे अच्छे से हमें रोस्ट करना है, आप चाहिए हो तो यहां पर अद ताकि यह अंदर से और हमारा अच्छी सिखते हैं अब देख सते हूं कि मसाला अच्छी आखे पुचुता है हैं कि यहां पर डाल दिया है लाल मील्च जो हम आती है वो पट करके डाली है बढ़के तो आप दोनों ही चाहो तो डाल सकते हो इसे पेस्ट और लोग समुझे का पहुत ही अच्छा आता है तो आप ये डाल सकते हो इसे सकेपना परें और उसे भी अच्छे से थोड़ी देर के लिए रोस्ट कर लिए ज्यादा रोस्ट करने की जरूरत नहीं है बस इसमे बाद हमने बॉइल पोटेटो जो है मैश करके मने रखे हुए थे साइड पे वो डाल दिये 500 ग्राम के करीब और आधी चक्ते करीब यहां पर मैंने धनिया पस्ता डाल दिया है इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसके अंदर अगर आपके पास फ्रेस या प्रोजन मतर है तो आप इस टेस्ट पर डाल सकते हो मेरे पास अभी नहीं हो तो मैं नहीं एड कर रही है लेकिन अगर आपके पास है तो आप यहां पर वो एड कर सकते हो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसके अंदर तो आप अपने अमसाला बना सकते हो मेरे इस प्रकार से बना देखी तेटमी रोष्ट करते हैं और हां obt ul би लोग क्या है इए популяр मिक्स करके सब गयास को बंद करते लेकर लेकि नहीं इस बात का हमें ध्यांड लगना है इस पर हमें अच्छे से रोश्ट करना है मसाले को उसके बाद तो यह मसाला बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा तो देखिए अब हमें आठा लगाना है तुसके लिए मैंने 500 ग्राम मैदा ले लिया नमक डाल दिया और ऑईल डाल दिया ऑईल अच्छे से मोयन हमें डालना है मुठी बर हमारा बन जाए उस तरह का हमें यहां पर ऑईल डाल और यहां पर गजमें यहां पर थोड़ाओं यहां पर रॉटी जैसा नहीं बनाणा है इस से हमारा ब्रॉक хотas हमें सक ही लगाना है तभी हमारा जो समोसे का पढ़ है वो क्रिस्ट बणकर तैयार होगा देखे इस प्रकार से हमें मसल मसल का अच्छे से दो लगा लेना है और फिर उसे रेस्ट के लिए थोड़ी देर के लिए हमें छोड़ देना है अगर आपके पास समय हो तो आदे गंट के लिए रोटी देखे तो इस प्रकार से आप रोटी बेल ले थोड़ी पतली बनाए ज्यादा मोटी न रखे वर्णा क्या है की सौगी रहेगी इसका जो पाड़ है वो सौगी रहेगा रिस्पी नहीं बनेगा इसलिए थोड़ी पतली ही बनाए और इसे अच्छे से बेल फिर उसे बीज में से हमें कट लगाना है तो आप समोझे किस प्रकार से बनाते हो ये मुझे comment box में जरूर से बताए और अगर आपको में रेसीपी पसंद आती है तो रेसीपी तो लाइक सबस्क्राइब करना भूले नहीं इस प्रकार से हमें फोल्ड करना है और हमें पॉर्ण के सेप में ले आना है और मसाला हमें यहां पर अच्छे से फिल कर देना है दबा दबा के हम बढ़ेंगे वैसे मार्केट से जो लाते हूं उसके अंदर इतना मसाला फिल वो लोग नहीं करते हैं कम ही करते हैं लेकि हम गर कर दिया और हमारा समोसा बनकर तयार हुगा इस प्रकार से हम सारे समोसे बनाकर चैयरी कर लेंगे इसके बाद हम साइड में तलेंगे और हाँ प्रेंज गर आप चाहो तो इस प्रकार से समोसे बनाकर आप फ्रोजन भी कर सकते हो 10-15 दिन तक ये फ्रोजन में अच्छी रहते ह तो आप इस प्रकार से फ्रोजन भी कर सकते हो, देखिए, अब हम तेल में तलेंगे, तो तेल भी हमारा रैडी है, तो हम वो भी चेक कर लेंगे पहले, और जब भी ये समोसे तले, तब हमें तेल को धाई फ्लेम पर नहीं रखना है, ये देखना है हमें, में हमेशा मेडियम तो लो फ्लेम पर ही कूप करना है, तो समोसे हमारे रैडी हो चुके है, तो आप इस प्रकार से समोसे रैडी कर ले, और इसकी निसानी ये है, कि समोसा अच्छे से इस प्रकार से बैठना चाहिए, तब हमारा समोसा प्रापर बना है, प्रापर इसका से पाया है, ये समझ मे वरना हमारे समोसे में किस मज़ा नहीं हुए ऐसा लगता है अगर वो प्रोपर इस प्रकार से सीट नहीं लेता तो तो देखिए हमारा तेल भी अच्छा से हो चुका है और हमने यह आपके समोसे भी अंदर डाल गए वैसे आप लोग समोसा पसंद करते हो कि नहीं यह मुझे जरूर से कॉमन्ट वोक्स में बताना और आप लोग कहां कहां से मेरी रैसीपी को देखते हूं यह मुझे परहे हैं कि मैं भी विवरत कहां वे उस पकार से मैं सômचा बनाती हूं और इसे हम सर्व करते हैं अलक तरीके से तूवो मैं आगे आपको बताउंगी वैसे पहले तो अगर आपको पहले बादी में मज़ा नहीं आई थी रेसीपी में तो आप इस रेसीपी को देख कर स्वाकर समोसा बना सकते हो तो by यह बहुत ही तेस्ती बनता है इस ताहा सब्सेर si moosa, अगर आप पसंदके हुbety एक बार ज़रुर्स ही घर पे इस तो समेटे गर बनाएज गिए और आखेश्य क्रषा of you my country बनते हुरे हैं न half- do not reach the और फिर इसे हम सब़ भी अलग रिकार से करते हैं बाहर से लाते हैं तो इसे लेकी दही समुसा के रूप में खाते हैं तो हम इसके उपर अलग-अलग चपनिया वगेरे डाल कर इसे एंजोइ करते हैं तो बहुत ही मजया आती है खाने में और बच्चों को भी बहुत मज़ा दिये तो आप इस प्रकार से ये समुसा एक बार जरू सी ट्राइ करें और आप लोग अभी बारिस की सीजन में और कौन-कन सी रेसिपी बनाना पसंद करते हो ये मुझे जरूर से कमेंट बॉक्स में बताए देखे इसे आप फ्राइ करके भी रख सकते हो और फिर जब खाने का मन हो तब आप इसे गरंग करके फिर से खा सकते हो और जाहो तो इस प्रकार से पूरा भी फ्राइ कर सकते हो देखिए मैंने ये फ्राइब किया है कितना यम्मी बनकर तयार हुआ है देखकर ही मुह में पानी आ रहा है फ्रेंज मैं रह ही नहीं पाते देखिए ये जटनी भी हमारी तयार है तो ये अभी गरम है इसलिए थोड़ी पतली दिख रही है लेकिन जब ठंडी हो जाएगी तो इस चटनी को भी आप बना कर फ्रीज के अंदर रख सकते हो फ्रोजन कर सकते हो लंबे समय तक तो अगर आपके पास चटनी रहेगी तो आप कभी भी कुछ भी इस चटनी में से बना सकते हो तो देखिए मैंने समोसा इस प्रकार से तोड़ लिया है और उसके उपर हम अब डालेंगे अलग-अलग प्रकार की चटनी है जैसे कि पहले तो मैं यहां पर दही जो मैंने ब्लैंड करके रखा हुआ था वो दही डाल देगे इसके उपर फिर उसके उपर डालेंगे ग्रीन चटनी या स्वारी रेड चटनी पहले डाली मैंने तो यहां पर थोड़ी सी ग बूद्या डाल दी है और फिर उसके उपर दन्यापती डाल दी अब इसके उपर फिर से हम थोड़ी सी रेड चतनी डालेंगे और इसे एंजोई करेंगे फ्रेंज क्या गजब का टेस्ट आता है इसका आप एक बार जोड़ी से बनाकर ट्राइब करें बहुत ही यम्मी बनकर